पहले चरण के लिए थमा चुनाव प्रचार, प्रत्याशियों का डोर-टू-डोर कैंपेन जारी। मतदान केंद्रों के लिए पोलिंग पार्टियाँ रवाना हो चुकी है। 19 अप्रैल को 102 सीटों पर मतदान होगा। यूपी की 8 सीटों पर होगा मतदान, तो वहीं uttarakhand की सभी 5 सीटों पर मतदान किया जाएगा। तो कल शाम 5 बजे के बाद चुनाव प्रचार थम चुका है। जो चुनावी जनसभा रैलियाँ हो रही थी वो प्रथम चरण के तमाम सीटों के लिए अब थम चुकी है। वहीं डोर-टू-डोर कैंपेन देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही आपको बताते चले, जो पोलिंग बूथ के लिए जो टीमें हैं वो रवाना हो चुकी है। इसके साथ ही मतदान केंद्रों के लिए पोलिंग पार्टियाँ रवाना हो गई हैं। 19 अप्रैल यानी कि कल 102 सीटों पर मतदान होना है और इसके लिए तमाम तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम कर लिए गए हैं। तो वहीं दूसरी तरफ प्रत्याशियों ने भी लगातार डोर-टू-डोर कैंपेन जारी है। हालाँकि चुनावी जनसभा, रोड शो, चुनावी प्रचार वो थम चुके हैं। तो लोकतंत्र के महापर्व का कल से आगाज हो जाएगा। 19 अप्रैल जो कि प्रथम चरण जहाँ मतदान की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो पहले चरण में 8 सीटें शामिल हैं। वहीं uttarakhand में 5 लोकसभा सीटें हैं और प्रथम चरण में ही पांचों लोकसभा सीटों पर मतदान किया जाना है। यानी कि कल निर्णय होगा कि uttarakhand की जनता किस पर भरोसा जताती है, किन प्रत्याशियों पर अपना विश्वास जताया हुआ है। तो पहले फेज में हरिद्वार, गढ़वाल, टिहरी, अल्मोड़ा, नैनीताल ये 5 लोकसभा सीटें हैं और इन पांचों लोकसभा सीटों पर कल प्रत्याशी के भाग्य का फैसला होगा और जनता के विश्वास का फैसला होगा, किनके वादों, किनके मुद्दों पर जनता विश्वास करती है। तो लोकसभा चुनावों की तैयारियाँ पहले चरण के लिए लगभग लगभग पूरी होती हुई नजर आ रही हैं। पोलिंग पार्टियाँ मतदान केंद्रों पर पहुँच रही हैं। इसके साथ ही जो प्रत्याशी हैं वो अपना आखिरी मौका भी नहीं छोड़ना चाहते हैं, डोर-टू-डोर कैंपेन में लगे हुए हैं। हालाँकि चुनावी जनसभाएँ और रोड शो पर कल विराम लग चुका है। और अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र तिवारी हमारे साथ देहरादून से जुड़ चुके हैं। ज्ञानेंद्र, चूँकि आज बेहद महत्वपूर्ण दिन है, कल लोकतंत्र का महापर्व की शुरुआत हो जाएगी, खासकर uttarakhand में कल तमाम प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला जनता करेगी। अभी किस तरह की तस्वीरें वहाँ पर देखने को मिल रही हैं?
देखिए, कल 19 अप्रैल है और पहले चरण के मतदान की प्रक्रियाएं प्रारंभ होंगी। uttarakhand की पांच लोकसभा सीटों पे एक ही बार में कल मतदान होने हैं। ऐसे में तमाम जो प्रत्याशी हैं कल अपना जो जोर शोर से चुनाव प्रचार कर रहे थे, कल शाम को उनका चुनाव प्रचार थम गया।
जी।
बड़ी बड़ी जनसभाएं जो थी वो कल भी भाजपा कांग्रेस की देखने को मिली, जिसमें कि बड़े नेता, चाहे वो अगर हम देखें मनोज तिवारी हों भाजपा की तरफ से आखिरी दिन चुनाव प्रचार करते हुए नजर आए। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो सचिन पायलट ने भी अपने चुनाव प्रचार किए कांग्रेस के लिए।
जी।
और शाम पाँच बजे के बाद जैसे ही चुनाव प्रचार खत्म हुआ, आज का दिन जैसा रहा अगर हम देखें तो जो प्रत्याशी थे पांचों लोकसभा सीटों पे तकरीबन पचपन प्रत्याशी हैं, विभिन्न दलों और निर्दलीय प्रत्याशी अब डोर टू डोर लोगों से संपर्क कर रहे हैं और अपनी अप, अप, अपनी पार्टी और अपने दल को वोट करने की अपील करते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म।
खासतौर पे अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं चुनाव को लेके पहले से जो तैयारियां हैं वो पहले ही निर्वाचन विभाग की तरफ से राज्य के अंदर कर ली गई थी। जैसा कि चुनाव आयोग दिल्ली की तरफ से जो आदेश थे उसी के अनुरूप पूरी व्यवस्थाएं राज्य के अंदर चुनाव आयोग की तरफ से कर ली गई हैं। और ऐसे में निर्वाचन विभाग ने साफ तौर पे जो व्यवस्थाएं हैं वो पुख्ता कर ली हैं। पोलिंग पार्टियां अगर हम देखें तो कल भी पोलिंग पार्टियां रवाना हुई। जो दुर्गम इलाके थे, पौड़ी के दुर्गम इलाकों में, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़, बागेश्वर के दुर्गम इलाकों में, चमोली और देहरादून का जो त्यूणी और चकराता का दुर्गम इलाका है, इन इलाकों में पोलिंग पार्टियां कल ही जिलों से रवाना हो गईं।
जी।
आज अगर हम देखें तो देहरादून से जिस तरीके से जो पोलिंग पार्टियां हैं वो मसूरी, विकासनगर और आसपास के इलाकों में, जैसे कि डोईवाला ऋषिकेश हुआ, इन इलाकों के लिए रवाना हो रही थी। इसी प्रकार से वो हरिद्वार की बात कर लें, उधम सिंह नगर के तमाम ऐसे इलाके हैं, पहाड़ों की बात कर लें, उत्तरकाशी, पिथौरागढ़ के जिन जो नज़दीक के इलाके रहे हैं, उन इलाकों में आज पोलिंग पार्टियां रवाना हो रही हैं।
जी।
ऐसे ही कुमाऊं के क्षेत्रों में अल्मोड़ा हुआ, चंपावत हुआ, बागेश्वर हुआ, इन इलाकों में भी पोलिंग पार्टियां नजदीक के क्षेत्रों में आज रवाना हो रही हैं और दुर्गम इलाकों में कल ही रवाना हो गई थी। कुल मिला के व्यवस्थाओं पे पूरी नजर है प्रशासन की, चुनाव आयोग की, और ऐसे में इस चुनाव को संपन्न शांतिपूर्ण कराने को लेके पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
जी।
सारे बॉर्डर्स इलाकों को सील कर लिए गए हैं जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है। जैसा कि आ, सब जानते हैं कि uttarakhand का इलाका जो है, जो बॉर्डर्स इलाके हैं वो पिथौरागढ़ के इलाके जो हैं और अन्य जो जिले हैं वो कहीं ना कहीं चाइना बॉर्डर से सटे हुए इलाके हैं। इसके अलावा चीन से, चीन के अलावा नेपाल से भी जुड़ा हुआ इलाका है।
ऐसे में इन इलाकों पे चौकसी बढ़ाई गई है। इसके अलावा अगर हम देखें तो जो राज्यों से जुड़ा हुआ इलाका है, उत्तर प्रदेश से सटे हुए जो जिले हैं, चाहे वो देहरादून हो गया, हरिद्वार हुआ, उधम सिंह नगर हुआ, इन इलाकों में कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो देहरादून हिमाचल से भी जुड़ता है यहाँ जिला। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश और हिमाचल से जुड़े जुड़े जो बॉर्डर्स इलाके हैं, जो रास्ते हैं, उन इलाकों पे चौकसी बढ़ाई गई है। इन इलाकों को सील कर दिया गया है। कल मतदान की प्रक्रिया सुबह सात बजे से प्रारंभ होगी और शाम पाँच बजे से तक चलेगी। संभावनाएं ये हैं कि सुबह के समय ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं वो घरों से बाहर निकलेंगे, मतदाता अपने मतों का प्रयोग करते हुए नजर आएंगे। ऐसे में जो पोलिंग पार्टियां हैं, जो सात हजार से अधिक जो मतदान केंद्र हैं, वहां वो रवाना हो गई हैं, अपनी व्यवस्थाओं को पुख्ता कर रही हैं। ऐसे में देखा जाए तो जिस तरीके से पर्याप्त जो पुलिस बल हैं, चाहे वो अर्धसैनिक बल हो, पीएससी के जवानों को अलग-अलग बटालियन को जो कहीं ना कहीं तैनात किया गया है। इसके अलावा पीएससी के जवानों के अलावा जो होमगार्ड होमगार्ड होते हैं, होमगार्डों को भी दूसरे प्रदेशों से बुलाया गया है। जैसा कि उत्तर प्रदेश से कई आ, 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 प्रकार के जो फोर्सों को uttarakhand राज्य ने मंगाया है चुनाव को शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराए जाने को लेके। ऐसे में पर्याप्त पुलिस फोर्स जो है वो लगाई गई हैं। आठ सौ से अधिक ऐसे संवेदनशील पोलिंग बूथ हैं uttarakhand के अंदर, जहां पे पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, जो कि हरिद्वार के जिलों में, उधम सिंह नगर के जिलों में और कुछ पहाड़ों में है।
जी।
ऐसे में उन इलाकों में पुख्ता इंतजाम है, भारी जो पुलिस फोर्स है, अर्धसैनिक बल है और तमाम जो पीएससी के जवान हैं उनकी तैनाती वहां रखी गई है। इसके अलावा अगर हम देखें तो तेरह सौ से अधिक ऐसे बूथ हैं जो संवेदनशील में आता है और आठ सौ से अधिक अति संवेदनशील।
जी।
तो इन पे विशेष जो नजर है वो प्रशासनिक तंत्रों का रहेगा, ताकि किसी भी प्रकार के उपद्रवी कोई बड़ा चुनाव के दौरान कोई घटना को अंजाम न दे पाए।
जी।
जो मतदाता है मतदान केंद्रों तक शांति तरीके से पहुंचे और अपने मतों का प्रयोग अपने मन के अनुसार कर सकें, इसकी पूरी व्यवस्था की गई है, ताकि किसी भी प्रकार से जो दबाव ना हो सके मतदाता पे, किसी प्रकार से उनके साथ कोई खिलवाड़ ना हो सके और कहीं ना कहीं पूरी पुख्ता इंतजाम पहले से की गई है और उस पर नजर भी बना के रखी गई है।
जी। हम्म।
तो कुल मिला के अगर हम देखें तो आज जो प्रत्याशी हैं वो लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, कल का इंतजार है, राज्य की जनता कल का इंतजार कर रही है।
बिल्कुल ज्ञानी। हम्म। हम्म।
कल सुबह जब मतदान शुरू होंगे तो उम्मीद है कि ज्यादा से ज्यादा जो मतदाता हैं वो अपने घरों से बाहर निकलेंगे, मतदान केंद्रों तक पहुंचेंगे और अपने मतदान का प्रयोग करेंगे।
जी।
संभावना है कि पिछले कई वर्षों का अगर हम देखें, जो पिछला लोकसभा का चुनाव रहा हो दस वर्षों का, दो बार लोकसभा का चुनाव हो चुका है, इसमें जो वोट परसेंटेज रहा हो सारे वोट परसेंटेज इस बार और बेहतर हो सकते हैं, क्योंकि इस बार लगातार जो कैंपेन है चुनाव आयोग की तरफ से, पार्टियों की तरफ से, चाहे वो भाजपा, कांग्रेस, अन्य दल हों, उन्होंने भी विशेष तौर पे पूरे देश भर में जिस तरीके से नुक्कड़ ना, नाटकों के जरिए, सोशल प्लेटफॉर्म के जरिए लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक किया है कि मतदाता अपने मतों का प्रयोग करें, अपने नेता का अच्छे से चुनाव हो सके, इस तरह के घरों से बाहर निकलें।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल। ठीक ठीक। ठीक है ज्ञानेंद्र। हम्म।
तो उम्मीद है कि इस बार वोट परसेंटेज भी बढ़ेगा।
ठीक है ज्ञानेंद्र, बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारियों को देने के लिए। तो देखिए, प्रशासन अपनी तरफ से पूरी मुस्तैदी दिखाते हुए तमाम तैयारियां पूरी कर चुका है।